Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। ये पैटर्न हमारा जेन्ट्स स्वेटर के लिए है। आप इस पैटर्न को gents full sweater, gents half sweater, jacket, cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसे लेडीज, गर्ल्स और बेबीज के ऑल प्रोजेक्ट पे भी अप्लाई कर सकते हैं। मन के बहुत ही सुंदर हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए हमने धागे को ऐसे डबल करके, ये धागे को देखिए हमने फोल्ड करके आगे करना है अपनी साइड को। और देखिए जिस सिरे से हम बुनाई कर रहे हैं उस सिरे को पकड़ेंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो। फिर देखिए ये धागा ऐसे खींच लेंगे, ये देखिए ये धागा खींच दिया। फिर धागे को ऐसे डबल करके, डबल फोल्ड करके देखिए धागे को हमने अपनी साइड लाना है और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो। फिर देखिए धागे को ऐसे पीछे खींच लेंगे। फिर देखिए धागे को ऐसे डबल करके आगे लाएंगे अपनी साइड को और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो। फिर धागे को ऐसे खींच लेंगे, ये देखिए। फिर धागे को देखिए ऐसे फोल्ड करके अपनी साइड को लाएंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागा ऐसे पीछे खींच लेंगे। फिर धागे को देखिए डबल करके आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागे को ऐसे पीछे खींच लेंगे, डबल करके धागे को आगे लाएंगे अपनी साइड को और ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागा देखिए ऐसे खींच लेंगे। फिर धागे को देखिए ऐसे डबल करके आगे लाएंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, ये। फिर धागा पीछे खींच लेंगे और लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और देखिए बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदा भी हमने सीधा बुन के उतारना है। ये देखिए फिर धागे को हम ऐसे फोल्ड करके आगे करेंगे अपनी साइड और दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, एक दो। फिर धागा ऐसे पीछे खींच लेंगे। फिर धागे को ऐसे देखिए डबल करके आगे अपनी साइड करेंगे। ये फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रो है पैटर्न की। ये देखिए फिर धागा पीछे खींचेंगे। फिर धागे को देखिए ऐसे डबल रोल करके आगे करेंगे और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो। फिर धागा ऐसे पीछे खींच लेंगे। फिर देखिए धागे को डबल रोल करके आगे करेंगे अपनी साइड को और दो फंदे उल्टे बुनेंगे। फिर धागे को ऐसे पीछे खींच लेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। ये देखिए फिर देखिए लास्ट में देखिए एक फंदा ये सीधा बुन लेंगे और लास्ट का जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको भी हमने सीधा बुन लेना है। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
ये देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा तो देखिए रिपीट की एक रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब धागे को देखिए अपनी साइड करेंगे ऐसे फोल्ड करके और दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक और दो, धागा पीछे। फिर देखिए धागे को फोल्ड करके अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर धागा ऐसे पीछे से खींच लेंगे। फिर देखिए डबल करके धागे को अपनी साइड करेंगे और फिर धागे को देखिए ऐसे पीछे से खींच लेंगे। फिर डबल करके धागे को अपनी साइड करेंगे, फिर धागे को देखिए ऐसे खींच लेंगे। अब नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करते जाना है और फ्रंट साइड से अपनी फिफ्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा है और लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट और शिफ्ट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.